नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुणने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके कुछ गलतियों को माफ करना आपकी सबसे बड़ी गलती होती है अच्छे इनसानों ने एक बुराई होती है यह सब को अच्छा समझ लेते हैं पैसा वही है जो पास में है ताकत वही है जो हाथ में है और अपना वही है जो आपकी साथ में है आत्म सम्मान पे लगी ठेस इनसा को बदल कर रख देता है आप जिसे जितने सिद्दत से चाहोगी वह इंसान आपको उतनी ही गहरी चोट देगा गहरी बाते समझने के लिए गहरा होना चरूरी है और गहरा वही हो सकता है जिसने गहरी चोटे खाई हो बहुत दर्ध होता है उस वक्ते जब हम किसी पर अंधे क की तरफ भरोसा करें और वो हमें महसूस करा दे कि हम वाकई में अंदे थे सोच अगर खुबसूरत हो तो सब कुछ अच्छा नजराता है जो गुजर गया है उसे पीछे मूर कर कभी मत देखना वरना जो आगे मिलने वाला है आप उसे भी खोदोगे सरी सुन्दर हो ना हो पर सब्दों को जरूर सुन्दर होना चाहिए क्योंकि लोग चेहरे भूल जाते हैं पर सब्दों को कभी नहीं बूलते हैं कठिनाई आने से इंसान अकेला हो जाता है और कठिनाई आने पर ही इंसान मजबूत होना सीख जाता है कोई नराज है तो रहने दो इसी के पैरों म गिर कर जीना हमें भी नहीं आता जूटी कस्मों से इंसान नहीं वड़ता अगर भरोसा हो जरूर मर जाता है पैसों से अमीर होना आम बात है लेकिन दिल से अमीर होना रास बात है वक्त निकाल कर मिल लिया करो अपनों से कर अगर अपने ही नहीं रहेंगी तो वक्त क्याप कर मगर मजूद्गी की कदर किसी को नहीं होती मुझे लोगों को माफ करना तो आता है मगर दोबारा दिल में जगा देना नहीं आता दिल का साफ होना भी गुना है आज की जमाने में यहां हर इंसान बस पायदा उठाने की सोचता है छोटी ही सही मगर आप अपनी एक अलग इंसान चरूर बनाना इंसान की फित्रत भी अजीव है ना मिले तो सवरे नहीं करता और मिल जाए तो कदर नहीं करता आप अपना वजूद ऐसा बनाओं कि कोई आपको छोड़ तो सके लेकिन कभी भूला ना सके मैं उसी का जिम्मेदार हूँ मैंने कहा है उसका नहीं जो तुमने समझाया है हमने सीखी ना पाए मीठे जूट का हुनर करवे सचनी हमसे कई रिष्टे छील लिए जो राष्टा इसवर ने आपके लिए खोला है उसे कोई भी बंद नहीं कर सकता नीम तो बच्पन में आती है अब तो बस सो जाया करते हैं आप जिससे भी ये कह दो होगे कि वो आपके लिए सबसे जादा जरूरी है वह इंसान आपसे अपना हाथ छुडाने लगता है मैंने कभी किसी को अपने दिल से दूर नहीं किया बस जिसका दिल भर गया वह खुद ही मुझे से दूर हो गया मैंने सब को अपना बना कर देख लिया लेकिन कोई भी हम मैंसा के लिए अपना नहीं होता जब सपने तूटे हो और अपने छूटे हो तो नेन की गोलिया भी भी असर हो जाती है दोखा खाने वालों को तो वक्त के साथ सकून मिल जाता है मगर दोखा देने वालों को कभी सकून नहीं मिलता खामोसी से मुहपत करने वाले उम्र भर वफारे भाते हैं, दुस्मन कभी काम्याव होते हैं, जब उनके पीछे अपनों के हाथ होते हैं, मुझे लोगों को माफ करना तो आता है, मगर दोबारा दिल में जगार देना नहीं आता, हम अधूरे लोग हैं, हमारी ना नीन पुरी हुई, ना क्वाब पुरे हुए, आप नीचे गिर कर देखो, कोई उठाने वाला नहीं आएगा, आप जड़ा उड़को तो देखो, आपके अपने ही नीचे गिराने आजाएंगे, रिस्तों का सम्मन सिर्फ रक्त से नहीं होता, जो मुसीबत में हाथ ठाम ले, उससे बरा कोई रिस्ता नहीं होता, वो मन बना च को ड्रामा समझ लेता है, पवित्ता सिर्फ नफरत में है, प्यार में तो लोग कपरे भी उतार देते हैं, कैसे कर लेती हैं लोग इसके दोचार के साथ, मुझे तो उसके बाद किसी का खयाल नहीं तकाया, समंधों को सिर्फ समय की ही नहीं, समझ की भी जरूरत होती है, आप का सहरा लेकर लोग दिल की बात बोल जाते हैं, अगर चुप कराने वाला कोई नहों, तो हालात मुस्कुराना सिखा देते हैं, आपकी काम्याभी के पीछे सबसे बरा हाथ किसी और का नहीं, आपके बुरे वक्त का होता है, जब अर्दस्ति की नज़्दीकियों से अच्छी है, कटी हुई टेहनिया कहां च्छाओ देती है, हस्त जादा उमिदे हमेशा घाओ देती है, पहचाल मनानी है, तो भीर से हट कर कुछ करना होगा, हर किसी के नाम पर नहीं रुकती धरकने, दिलों के भी कुछ वसूल हुआ करते हैं, चा जाती है चुपी अगर ग गुस्सा करने वाले लोग वही होते हैं जिने हमेशा उससे ज़्यादा दूसरों की फिक्र रह दी है, गुस्सा और मतवेद बारिस की तरह होना चाहिए, जो बरसकर खत्म हो जाए, प्रेम हवा की तरह होना चाहिए, जो खामोस हो, लेकिन हमेशा आसफास ही रहे, इस दु पूज़ कर ज़्यादा सिक्वा नहीं किया मैंने हर कोई अपनी जगश सही होता है खोई हुई चीज को याद मत करो और जो मिला है उसे बरबाल मत करो एग्णोर करने में और बिजी रहने में बहुत फर्क होता है जब तक अपनों से ठोकर ना मिले इंसान को होसी नहीं आता ह हमें बुरी तरह से अजमाया गया है। अब हम किसी को भी दूसरा मौका नहीं देंगे। हमने कहना ही छोड़ दिया कि इवं मुझे से बात करो। जब मेरे रोने से तुम्हें कोई फर्क नहीं परता, तो मेरे होने या ना होने से तुम्हें क्या फर्क परता है। जहर भी देने लायक नहीं थे कुछ लोग और हम जिन्दिगी भर उन्हें अपने राज बताते रहे। जहर का भी अपना हिसाव होता है, मरने के लिए थोरा सा और जीने के लिए बहुत सारा पीना परता है। कभी हारने का इरादा हो, तो उन लोगों को याद करे ना जिन्होंने कहा था कि तुम से कुछ नहीं होगा, कभी कभी गलती सामने वाले की नहीं होती। बस हमी जरूरत ज़्यादा उमीर लगा लेती हैं जरूरी नहीं कुछ गरत करने से ही दुख मिले हस से ज़्यादा अच्छे होने की कीमत भी चुकानी परती है हम खुछ से गिरे थे खुछ से ही उठेंगे अब ना किसी का हाँच चाहिए और ना किसी का साथ चाहिए किसी को आसानी से मत मिल जाना क्योंकि लोग आपको सस्ता समझने लगेंगे देने वालों की हैसियत है सहाब कोई प्यार देता है तो कोई धोखा देता है पहली बार हम प्यार करते हैं और दूसरी बार हम प्यार को ढूर्णते हैं हाँ परक नहीं परता कि कोई दिल दुखाए बता उसे और दुखी कर देते हैं, जब हमारे पास कुछ नहीं होता, तब लोग हमें इगनूर करते हैं, जब हम एक अच्छे मुकाम पर पहुंच जाते हैं, तब यही लोग हमसे बात करना और रिष्ते बनाना चाहते हैं, तारिफ करके किसी भी आदमी से कोई भी बेवकूफी कर आई जा सकती है, अकर और अभिमान एक मानसिक भीवारी है, जिसका इलाज, कुद्रत और समय जरूर करता है, उम्र भर भटकना ही बहतर है, किसी गलत जगह पर जाने से, दुनिया से दो कदम पीछे ही सही, लेकिन आप अपने दम पर चलना, दुनिया का वसूल है, जब तक काम है, तब तक आपका नाम है, और ना दूर से ही सलाम है, आप जितना ज़्यादा सच के करीब जाओगे, आपकी जिन्दगी में दूस्त उतने कम होते जाएंगे, जब रिष्टा पुराना हो जाता है, तो कदर खत्म हो जाती है, दोस्तों आपको वीडियो से वीडियो को लाइक करें और कॉमन बॉक्स से उमने वस्ची वाली करें, आपको चाल कर सब्सक्राइब जाने माद दूस्तों